कोरोना के नए वेरिएंट जे एन वन के पहले मामलों की पुष्टि हुई है। दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य मंत्री सौरभ भारद्वाज ने नए वेरिएंट की पुष्टि करते हुए बताया कि कुल तीन सैंपल को जांच के लिए भेजा गया था। इसमें से एक सैंपल में जे एन वन variant का संक्रमण पाया गया है, जबकि बाकी दो सैंपल में ओमिक्रॉन की पुष्टि हुई है। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सौरभ भारद्वाज के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में दिल्ली में कोरोना के दो नए मरीजों की पुष्टि हुई है। अभी सिर्फ चार से पांच मरीज ही इलाज के लिए एडमिट हैं। अभी इस वायरस की वजह से किसी की जान नहीं गई है। सौरभ भारद्वाज ने कहा कि दक्षिण भारत में कोरोना के मामलों में इजाफा दिख रहा है। जहां तक दिल्ली की बात है तो एहतियात के तौर पर covid की जांच के लिए R T P C R जांच शुरू कर दी गई है। औसतन दो सौ पचास से चार सौ सैंपल की जांच की जा रही है। उन्होंने कहा कि हेल्थ सेक्रेटरी को रोज की covid रिपोर्ट भेजने को कहा गया है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि अगर covid का नया वेरिएंट भी है तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। अब तक की रिपोर्ट के अनुसार यह वेरिएंट भी माइल्ड है। हाँ, सबको सावधानी जरूर रखनी चाहिए, इसमें कोई नुकसान नहीं है, इसलिए घबराने की कोई जरूरत नहीं है और ना ही पैनिक हों। सूत्रों का कहना है कि दिल्ली में अभी जीनोम जांच एल एन जे पी अस्पताल में हो रही है। पहले I L B S hospital में भी जीनोम जांच होती थी, लेकिन अभी वहां से भी सैंपल एल एन जे पी ही भेजे जा रहे हैं। सूत्रों की माने तो एल एन जे पी अस्पताल में ही जीनोम सीक्वेंसिंग की गई है और उन्हीं की जांच में ये वेरिएंट पाया गया है। वेरिएंट जे एन वन को लेकर एम्स ने भी स्क्रीनिंग ओ पी डी शुरू करने का फैसला किया है। एम्स में हुई बैठक में इमरजेंसी में covid की स्क्रीनिंग होगी, जहां पर सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के मरीज, जिन्हें सर्दी, खांसी, जुकाम, सांस लेने में दिक्कत हो, तो ऐसे मरीजों की covid की जांच होगी। उन्हें अन्य मरीजों से अलग रखकर जांच की जाएगी। एम्स में कोरोना के एडमिट मरीजों के लिए भी आदेश जारी किया गया है। अगर कोई पॉजिटिव मरीज आता है तो उसे एडमिट कर इलाज किया जा सके। सी सिक्स वार्ड में बारह बेड रिजर्व रखने का आदेश दिया गया है। सूत्रों का कहना है कि I L B S hospital super speciality है, यहां पर लीवर ट्रांसप्लांट जैसी बड़ी सर्जरी होती है, इसलिए influenza like illness I L I और सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के लक्षण वाले मरीजों की R T P C R जांच जरूर की जाती थी। अस्पताल में कभी जांच बंद नहीं की गई। हाल में अक्टूबर में एक मामले और फिर दिसंबर में एक मामले इस अस्पताल में पाए गए थे, जिसके सैंपल की जीनोम जांच के लिए एल एन जे पी अस्पताल भेजा गया था। तो इस तरह से एक बार फिर ये नया वेरिएंट पूरे देश में पाया जा रहा है। कई राज्यों में इसके मामले सामने आए हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।